नमस्कार, today himachal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना रनौट और चलिए देखते हैं शाम की बड़ी खबरों को फटाफट।
एम्स में पल्मोनरी मेडिसिन पीएमआर की आईपीडी जल्द मरीजों को मिलेगी सुविधा। एम्स बिलासपुर में पल्मोनरी मेडिसिन समेत चार नए विभागों में शीघ्र ओपीडी सुविधा शुरू होगी। एम्स प्रबंधन ने चार विभागों में विशेषज्ञ चिकित्सकों के पद भरने की तैयारी की है। वर्तमान में इक्कीस विषयों में प्रशिक्षु पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं। एम्स प्रबंधन की ओर से pulmonary medicine, PMR medical gastroenterology और सर्जिकल गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी ओपीडी शुरू करने की तैयारी की जा रही है। इन विभागों के शुरू हो जाने से लोगों को आईजीएमसी और पीजीआई चंडीगढ़ जैसे संस्थानों में जाने से छुटकारा भी मिलेगा। हालांकि इन चार विभागों की ओपीडी में जनरल मेडिसिन और हड्डी रोग विशेषज्ञ सेवाएं दे रही हैं। संकाय सदस्यों की नियुक्ति के बाद सुचारू रूप से चल पड़ेगी। इस समय एम्स बिलासपुर में इक्कीस विभागों की ओपीडी चल रही है। इसमें विशेषज्ञ चिकित्सक लोगों को बेहतर सेवाएं दे रहे हैं। एम्स बिलासपुर आईपीडी में पाँच सौ सत्तानवे बिस्तरों की सुविधा दी है। जोगिंद्रनगर में निजी स्कूल बस और ट्रॉली में टक्कर, बीस से अधिक विद्यार्थी घायल। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के जोगिंद्रनगर में एक निजी स्कूल बस व ट्रॉली में मंगलवार सुबह टक्कर हो गई। हादसे में बस चालक सहित बीस से अधिक विद्यार्थी घायल हुए हैं। घायलों को उपचार के लिए सिविल अस्पताल जोगिंद्रनगर में भर्ती किया गया। जानकारी के अनुसार मंडी पठानकोट हाईवे पर मंगलवार सुबह निजी स्कूल बस विद्यार्थियों को लेकर जोगिंद्रनगर से मंडी की ओर जा रही थी। इसी दौरान अचानक जोगिंद्रनगर के अप्रोच मार्ग के पास मोड़ पर बस सामने से आ रहे ट्राले से टकरा गई है। घटना के बाद विद्यार्थियों में चीख पुकार मच गई। हादसे में बस चालक को गंभीर व बीस से अधिक स्कूली बच्चे को चोटें आई हैं। घटना के बाद सभी घायलों को एक सौ आठ एम्बुलेंस के माध्यम से सिविल अस्पताल जोगिंदरनगर पहुंचाया गया। उधर हादसे के बाद मंडी पठानकोट हाईवे पर लंबा जाम लग गया है। डीएसपी पधर दिनेश कुमार ने बताया कि पुलिस की ओर से आगामी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। घायल बच्चों व बस चालक का जोगिंद्रनगर अस्पताल में प्राथमिक उपचार जारी है। जेपी नड्डा बोले, इंडी गठबंधन भ्रष्टाचारियों का जमावड़ा, इनके नेता बेल पर या जेल में। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आज चुनावी प्रचार के लिए हिमाचल प्रदेश के दौरे पर हैं। किन्नौर जिला के शोल्टू में जनसभा को संबोधित करते हुए नड्डा ने कांग्रेस व इंडी गठबंधन पर जमकर निशाना साधा। नड्डा ने कहा, इंडी गठबंधन भ्रष्टाचारियों का जमावड़ा है, ये सब भ्रष्टाचारी है। राहुल, सोनिया गांधी, अरविंद केजरीवाल बेल पर है। घमंडिया इंडी गठबंधन के नेता या तो बेल पर है या जेल में है। उन्होंने कहा, कोरोना काल में बड़े बड़े देशों की अर्थव्यवस्था डगमगा गई थी, लेकिन मोदी के नेतृत्व में भारत की अर्थव्यवस्था आज पांचवें नंबर पर आ गई है। अब तीसरी बार मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे तो भारत तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था बनेगी। कहा कि आज डबल लेन सड़कों के साथ पुल सैकड़ों किलोमीटर के सीमा क्षेत्र में बनाई गई है। नड्डा ने कहा कि मोदी सरकार ने हिमाचल के गांव को जोड़ने के लिए सत्रह हजार किलोमीटर लंबी सड़कें बनाई हैं।
प्रियंका गांधी बोली, आपदा में मोदी एक बार भी हिमाचल नहीं आए, चुनी हुई सरकार गिराने की कोशिश हुई। कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने मंगलवार को हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले के गगरेट में जनसभा को संबोधित किया। कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आपदा के समय एक बार भी हिमाचल नहीं आए। कांग्रेस पैसों व धनबल के लिए नहीं, जनता के लिए काम करती है। आपदा के राहत कार्यों के लिए केंद्र की तरफ से प्रदेश के लिए एक रुपया नहीं आया। मोदी जी ने आपदा को राष्ट्रीय आपदा घोषित नहीं किया। सारी रात प्रदेश सरकार की ओर से दी गई। प्रियंका ने कहा कि मोदी व अमित शाह ने प्रदेश की चुनी हुई सरकार को गिराने की कोशिश की। धनबल के साथ चोरों की तरह विधायकों को कभी यहां कभी वहां छिपाया। ये लोकतंत्र के खिलाफ सबसे बड़ा अपराध जनता की आंखों के सामने करने की कोशिश की। ये हमारे नेताओं की दृढ़ता थी कि सरकार एकजुट रही। जिनको जाना था धनबल के आधार पर चले गए। भाजपा का सिर्फ एक धर्म सत्ता व संपत्ति है। पोलिंग पार्टियां अपनी गाड़ी में नहीं ले जा सकेंगी ईवीएम, कोताही बरतने पर होगी कार्रवाई। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा चुनाव करवाने के लिए पोलिंग पार्टियां अपने निजी वाहन में ईवीएम और वीवीपैट मशीनों को नहीं ले जा सकेंगी। चुनाव आयोग ने मशीन के साथ निजी वाहनों के प्रयोग पर पूरी तरह रोक लगा दी है। इसके लिए आयोग ने मतदान कर्मियों को आदेश जारी किए हैं। कोई भी कोताही बरतने पर चुनाव आयोग कड़ी कार्रवाई करेगा। आदेशों में स्पष्ट किया है कि पोलिंग पार्टियां आयोग की ओर से लगाई गई हिमाचल पथ परिवहन निगम की बसों और सरकारी वाहनों का ही प्रयोग कर सकेंगे। प्रदेश में एक जून को मतदान होना है। इसके लिए तीस और इकतीस मई को मतदान केंद्रों के लिए पोलिंग पार्टियां रवाना होंगी। मतदान के बाद भी आयोग की ओर से लगाई गई बसों और सरकारी वाहनों में ईवीएम और वीवीपैट मशीनों को स्ट्रांग रूम तक पहुंचाएंगे। इससे ईवीएम की सुरक्षा बनी रहेगी, साथ ही सवाल भी खड़े नहीं हो सकेंगे। स्नातकोत्तर परीक्षाओं की डेट शीट जारी, 12 जून से होंगी परीक्षाएं। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने स्नातकोत्तर स्तर की परीक्षाओं की डेट शीट जारी कर दी है। ये परीक्षाएं 12 जून से शुरू होंगी। विभिन्न कोर्सेज की डेट शीट विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड की जा रही है। इस डेट शीट के जारी होने से लंबे समय बाद विश्वविद्यालय की स्नातकोत्तर स्तर की परीक्षाएं जून माह में शुरू होंगी। वर्ष 2020 में कोविड 19 के चलते उच्च शिक्षण संस्थानों का शैक्षणिक कैलेंडर बिगड़ गया था और परीक्षाएं समय पर आयोजित नहीं हो पा रही थी, लेकिन इस बार एचपीयू स्नातकोत्तर परीक्षाएं समय पर आयोजित हो पा रही है। गोदाम से भेजा एक करोड़ का राशन डिपुओं में पहुंचने से पहले गायब।
सूबे में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत डिपो से मिलने वाले राशन में गड़बड़ झाला सामने आया है। मामले का पता चलते ही विभाग ने जांच बैठा दी है। हिमाचल प्रदेश खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति निगम देहरा के अंतर्गत सरकारी राशन की ये गड़बड़ी सामने आई है। दरअसल पीडीएस के तहत राशन कार्ड धारकों को प्रतिमाह उचित मूल्य की दुकानों से दाली, आटा, गंदम, चावल, चीनी समेत अन्य राशन उपलब्ध करवाया जाता है। प्रदेश नागरिक आपूर्ति निगम का देहरा में थोक गोदाम है। यहां से क्षेत्र के 102 उचित मूल्य की दुकानों को राशन भेजा जाता है। गोदाम से जब राशन भेजा जाता है तो पीओएस मशीनों से राशन की ऑनलाइन रजिस्ट्री पर प्रविष्टि होती है। देहरा गोदाम से जब डिपो को राशन भेजा तो गोदाम में राशन भेजने की एंट्री रजिस्टर पर दर्ज है, पर्चियां काटी गई। इस राशन की क्षेत्र के उचित मूल्य की दुकानों में एंट्री नहीं है। करीब एक करोड़ की लागत का ये राशन जो डिपो को भेजा था, लेकिन डिपो में एंट्री ना होने का मतलब है कि राशन डिपो में ये राशन नहीं पहुंचा। अब अगर डिपो में राशन नहीं पहुंचा तो सवाल ये है कि राशन कहां गया। विभाग ने बीते सप्ताह भी इस मामले की जांच के लिए बैठक बुलाई थी, लेकिन बताया जा रहा है कि गोदाम इंचार्ज बैठक में नहीं पहुंचे।